सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज शाम पाँच बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, वीडियो को पूरा जरूर देखना। आज सबसे पहले उत्तर प्रदेश में निदेशालय से जारी एक आदेश आप सबको दिखाने वाले हैं और ये आदेश HCM योजना यानी हाट कुक्ड मील योजना, जिसके अंतर्गत वित्तीय वर्ष 2023-24 में जो प्राप्त खाद्यान्न था उसके सापेक्ष जो अवशेष खाद्यान्न है उसके समायोजन किए जाने के संबंध में ये आदेश जारी हुआ है। इसको ध्यानपूर्वक सुन लेना। ये आप सबके जो HCM है उससे कहीं ना कहीं आप सबको काम करने में मदद करेगा कि कैसे क्या विभाग से बोला गया है समायोजन के बारे में, जो भी अवशेष HCM का खाद्यान्न आपका बचा है। ये लेटर पहली बात तो बता दें कि 10 तारीख को जारी हुआ है, यानी 10 मई को, यानी कल। पत्र संख्या है 213 और उत्तर प्रदेश के सभी जिलों के जो डीपीओ हैं और जो प्रभारी डीपीओ हैं उन सबको ये लेटर दिया गया है। लेटर भेजा है निदेशक सरनीत कौर ब्रोका जी ने। अब बात करते हैं लेटर की। लेटर में जैसा कि आप देख पा रहे हैं लिखा गया है निदेशालय से कि उपर्युक्त विषय के संबंध में अवगत कराना है कि शासनादेश संख्या 50 जो कि 12/10/2023 के द्वारा उत्तर प्रदेश में प्राथमिक शिक्षा में संचालित पीएम पोषण यानी मध्याह्न भोजन योजना की भांति आंगनबाड़ी केंद्र पर पंजीकृत 3 से 6 वर्ष के बच्चों को पीएम पोषण मेन्यू की भांति हाट कुक्ड मील उपलब्ध कराए जाने के दिशा निर्देश निर्गत किए गए हैं। तत्क्रम में जनपदों के आंगनबाड़ी केंद्रों पर हाट कुक्ड मील योजना का जो संचालन है वो किया जा रहा है। वित्तीय वर्ष 2023-24 के माह नवंबर और दिसंबर इनमें हाट कुक्ड मील योजना संचालित किए जाने के लिए निदेशालय पत्र संख्या दस उन्यासी जो 3 नवंबर 2023 के द्वारा कुल यहाँ पर मीट्रिक टन गेहूं का लिखा गया है। साथ ही साथ जो है आपका फोर्टिफाइड चावल भी दिया गया है। इतने का आवंटन जनपदों को किया गया था। अब यहाँ पर देखिए आगे क्या लिखा गया कि कतिपय जनपदों के द्वारा अवगत कराया गया है कि बाल विकास परियोजना के आंगनबाड़ी केंद्रों पर पद रिक्त हैं अथवा जो को-लोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्र एनजीओ से आच्छादित हैं उन केंद्रों पर अच्छा खाद्यान्न रहित अवशेष है, यानी उन केंद्रों पर खाद्यान्न अवशेष है, यानी रक्षित है, यानी रखा हुआ है, अवशेष यानी बकाया है, यानी कुल मिलाकर कहें कि उन सेंटरों पर खर्चा नहीं हुआ। तो अब लिखा गया उक्त के अतिरिक्त निदेशालय पत्र संख्या 140 दिनांक 24/4/2024 के द्वारा अनुपूरक पुष्टाहार योजना के अंतर्गत हार्ट कुक्ड मील योजना के लिए वित्तीय वर्ष 2024-25 के प्रथम त्रैमास, जो कि अप्रैल मई जून, जिसके लिए गेहूं और फोर्टिफाइड चावल, इसके आवंटन हेतु निर्देश निर्गत किए गए हैं। और मैंने आपको वो लेटर भी दिखाया था चैनल पर, जो कि आपके खाद्यान्न का बजट वगैरह वाला था, जिसमें इसी 2024-25 सत्र के प्रथम त्रैमास यानी अप्रैल मई जून, इन तीन महीनों के लिए खाद्यान्न के बारे में, फोर्टिफाइड चावल के बारे में, गेहूं के बारे में बोला गया था। तो कुल मिलाकर आप इसको देख रहे हैं। अब आगे क्या लिखा गया निदेशालय से, अतः आपको निर्देश किया जाता है कि वित्तीय वर्ष 2023-24 में आंगनबाड़ी केंद्रों पर आवंटित खाद्यान्न के सापेक्ष जो रक्षित है, यानी जो अवशेष खाद्यान्न है, उसको विवेकपूर्ण तरीके से जनपद में उन आंगनबाड़ी केंद्रों से जहां खाद्यान्न की मात्रा अधिक है वहां से समीपस्थ आंगनबाड़ी केंद्रों पर समायोजित करते हुए, जिसके लिए ढुलाई भत्ता दे नहीं होगा, ये भी उसमें लिख दिया गया। खाद्यान्न का स्थानीय स्तर पर उठान कराते हुए उपभोग करना सुनिश्चित करें। तो इस तरह से यहाँ पर बातें दी गई हैं कि जो बहुत से आंगनबाड़ी सेंटर ऐसे हैं जो रिक्त चल रहे हैं, उन सेंटरों को लेकर के जो खाद्यान्न है वो रक्षित है यानी अवशेष पड़ा हुआ है, तो उन सेंटरों के खाद्यान्न का जो है उसको ये समायोजित करना चाहते हैं। ध्यान देना, इसमें आप सबका जो पिछला अवशेष बकाया होगा वो तो जैसे आप रजिस्टर मेंटेन करती हैं वो अपना वैसे ही करेंगी, उसका इस चीज से मतलब नहीं है। इस लेटर का कहने का तात्पर्य है निदेशालय का कि जो आंगनबाड़ी सेंटर रिक्त हैं उन सेंटरों का खाद्यान्न रक्षित है यानी अवशेष है, उन सेंटरों का वो खाद्यान्न समायोजित किया जाएगा, उन्हीं के आसपास के अन्य जो सेंटर आंगनबाड़ी के चल रहे हैं उन्हीं में वो कहीं ना कहीं समायोजित कर लिया जाएगा। इसके बारे में लेटर में लिखा गया। बात करें अनीता बहन की, उन्नाव जनपद से आती हैं, जिन्होंने जानकारी प्रसारण के लिए भेजी थी। अब बात करते हैं एक और जानकारी की, थोड़ा सावधान भी रहिएगा। घर बैठे कमाने का लालच देकर के महिलाओं से ठगी कर ली गई, कंपनी भी फरार हो गई। ये यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये जनपद लखीमपुर का मामला बताया जा रहा है। कंपनी वाले जो है यहाँ पर घर बैठे पैसा कमाने का लालच दे रहे थे, जिले की सैकड़ों महिलाओं से लाखों रुपया लेकर के रफू चक्कर भी हो गए। कर्मचारियों को काम पर रखा था, उनसे भी पैसा जमा कराया और सैलरी का पैसा भी नहीं दिया। पीड़ितों ने गुरुवार को एसपी ऑफिस पहुंच करके शिकायत की कार्रवाई की मांग की है। देखो, हमेशा इंसान लालच में ही फंस करके अपना नुकसान उठाता है, जिसका एक उदाहरण आप इस टाइम पर भी देख रहे हैं, जब न जाने कितने जागरूकता के कार्यक्रम चलाए गए। गुरुवार को एसपी ऑफिस पहुंचे लोगों ने कंपनी के खिलाफ शिकायत की है, यानी बताया कि सैनिटरी पैड बनाएंगे, इस तरह की कंपनी का हवाला देकर के महिलाओं को झांसे में लिया और उनसे पैसे ऐंठे, सैलरी देंगे उसको लेकर के भी पहले ही पैसे जमा करा लिए गए। ऐसे करके घूस लेकर के सब पूरा भाग गए। लोगों को लगा हमें रोजगार मिल रहा। बेरोजगारी के आज के इस जमाने में जहां कहीं भी कुछ कोई कह देता है, इंसान उधर भागने लग जाता। यहां तक कि मैं एक पोस्ट देखता हूं सोशल मीडिया, फेसबुक वगैरह पर भी, जहां पर कोई लिखता है मुझे फलाने इतने लोगों की जो है जरूरत है, इतने पढ़े लोग हों तो बताएं। देखता हूं मैं कमेंट में खूब लोग कमेंट करना, अपना मोबाइल नंबर, अपनी शैक्षणिक अभिलेख उसी में अपलोड कर रहे हैं। भैया ऐसे जॉब नहीं मिलती कि फेसबुक सोशल मीडिया कहीं पर भी आप पोस्ट पड़ी है उस पर आप कमेंट में अपना नंबर डालो, ये सब करो, आपको जॉब मिल जाएगी। इतना आसान नहीं होता इन चीज़ों को लेकर, लेकिन लोग करते हैं। वही लोग ये सब करते हैं जिनको इस बात की समझ ही नहीं है कि जो है सही क्या है, गलत क्या है, कैसे उल्लू लोग बना रहे हैं। खैर, अब इनको देख करके बाकी के लोग ध्यान दें, ऐसे कहीं पर भी मामले आते हैं तो आप थोड़ा सजग रहें। लिखा गया, शिकायत में बताया है कि धोखाधड़ी की जानकारी तब हुई जब वह कंपनी के ऑफिस जो लालपुर रोड स्थित दफ्तर में पहुंचे तो वहां ताला लटका मिला। धोखाधड़ी का शिकार हुई महिलाओं ने बताया कि मार्च माह में शहर के लालपुर इलाके में एक ऑफिस खोला गया, जहां बेरोजगारों को रोजगार और महिलाओं को घर पर ही रोजगार देने की बात कही गई। कंपनी के मैनेजर ने बताया कि यह कंपनी बिहार के जिला सिवान की है। उद्घाटन की वीडियो भी दिखाई। एसपी ऑफिस पहुंचे पीड़ितों ने बताया कि 5230 महिलाओं से 120 रुपया प्रति महिला लेकर के रजिस्टर के नाम से जमा कराए गए। कई गांवों में जाकर के महिलाओं को सैनिटरी पैड पैकेजिंग का प्रशिक्षण दिया गया। आरोप है कि एक महीने बाद कंपनी का संचालन कर रहे व्यक्ति ने अपनी बड़ी मां का स्वर्गवास की बात बता करके जाने की बात कही। उसके बाद से व्यक्ति का कोई पता जता नहीं है। 5230 महिलाएं हैं, इनमें छह लाख सत्ताईस हजार छह सौ रुपए की ठगी करके वो फरार हो गए। एसपी को शिकायती पत्र देते हुए महिलाओं ने धोखाधड़ी का आरोप लगाते हुए यह भी बताया कि सभी महिलाओं के बैंक और अन्य अभिलेख भी कंपनी के लोगों के पास हैं। बताओ, बैंक वाला सब भी दिए पड़े हैं कंपनी वालों को। बताओ कैसे कैसे लोग हैं, बताओ आज के जमाने में ये आलम बना हुआ। बेरोजगारी मानता हूं, लेकिन बुद्धि तो होनी ही चाहिए। बेरोजगारी है तो वो समझ में आता, लेकिन दिमाग तो काम करना चाहिए कि कैसे लोग हैं भाई, कुछ पता करो कंपनी के बारे में, या ऐसे ही नहीं कि गांव में कोई मुंह उठाकर चला आया और आपको बता दिया हमारी फलानी कंपनी, इसमें जुड़ जाओ, ये कर लो, वो कर लो, ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा, और आप उसी में लग गए। तो ये कहीं ना कहीं आप जागरूक नहीं हैं, इस वजह को दर्शाता है। साथ ही लगा बताया गया उन्हें डर है कि कहीं धोखाधड़ी करने वाले ग्रुप उनके अभिलेखों से छेड़छाड़ करके किसी अन्य घटना में न फंसा दे। आनंद शुक्ला ऐसे अब देखो कर भी सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, ऐसे ही लोग आजकल कमा खा रहे हैं धोखाधड़ी करके। आप सबको खुद सोचना चाहिए और आगे ध्यान देना चाहिए कि ऐसे मामले ना हो, इसलिए इस वीडियो को भी शेयर करें ताकि लोगों तक ये जानकारियां जाएं। आंगनबाड़ी केंद्रों पर बनेंगे लर्निंग लैब, खेल सामग्री से अंकों का ज्ञान भी सिखाएंगे। वही लर्निंग लैब या लर्निंग कॉर्नर आप कह लो, स्मार्ट क्लास से शिक्षित होंगे आंगनबाड़ी के बच्चे। ये अरविंद दुबे जी का लेख है, जमालपुर पड़ता है, वहीं का मामला है। और यहाँ पर आपको बता दें, इंदु मिश्रा जी बाल विकास अधिकारी, उनका क्या कहना, आंगनबाड़ी केंद्र पर आने वाले तीन से पाँच वर्ष के बच्चों की पढ़ाई के लिए, देखो तीन से पाँच नहीं, तीन से छः वर्ष तक के बच्चे आंगनबाड़ी में पढ़ने आते हैं। या तो बताने वाले को पता नहीं होगा या फिर लिखने वाले को फिर वो भूल गए होंगे। इसके बताया गया इसके तहत स्मार्ट क्लास और रोचक तरीके से अंकों का ज्ञान ये तो दिया ही जाएगा। आंगनबाड़ी केंद्रों को भी तमाम सुविधाओं से पूरी तरह अपग्रेड किया जाएगा। शासन ने शासन से जो गाइडलाइन जारी है उसके अनुसार सात आंगनबाड़ी केंद्रों को चिन्हित करके उसकी सूची भी भेज दी गई है। अनुमति मिलने ही मिलने पर ही लर्निंग लैब के तहत आंगनबाड़ी केंद्रों को अपग्रेड किया जाएगा। देखो जी हाँ, ये लर्निंग लैब के रूप में विकसित होंगे वो अलग है, बाकी लर्निंग कॉर्नर जो बन रहे हैं चार वो अलग हैं। उसमें केंद्र पर चार कोने बनेंगे, उसके खिलौने आएंगे, वो है लर्निंग कॉर्नर। और ये है लर्निंग लैब। लर्निंग लैब ये आंगनबाड़ी सेंटर उस मॉडल के रूप में विकसित होंगे, जैसे एक बार नंद घर के रूप में विकसित कराए गए थे गुजराती मॉडल के आधार पर, तो उस तरह से कुछ आप समझ लो लर्निंग लैब के रूप में। दीवारें बढ़िया होंगी, सब कुछ उसमें बना होगा, चित्रकारी टाइप से बच्चों को आकर्षित लगेंगी, ऐसा कुछ आपको दिखेगा। तो ये एक जानकारी वहां से आई। फिलहाल काफ़ी बातें आप लोगों को पहले से इस बारे में पता है। कुसुमलता मथुरा से हैं, देखो उनके वहाँ कितने बच्चे पढ़ने आते हैं और कुर्सियाँ भी हैं, तो आप देख सकते हो। बाकी मेहनत भी बहुत करती हैं और बच्चे भी इनके वहाँ बहुत ही आते हैं। आगे उमा जी हैं कानपुर देहात से, जिन्होंने अपने वहाँ से देखो कुछ फोटो भेजी थी, कुछ जानकारियाँ भेजी, जैसे कि एक तो ये फोटो खाना बनाने की, बाद में बच्चों को खिलाने के, डेली डाल देती हैं बहन। चलो काफ़ी लोगों ने देख लिया है, बाकी हर बहनें अपना इसी तरीके से काम कर रही हैं। तो डेली डेली आप लोग फोटो ना भी भेजें ऑल इंडिया को, कोई बात नहीं, लेकिन आप लोग अपनी फोटो को अपने विभाग के व्हाट्सएप ग्रुप में जरूर डाल दिया करें, ताकि विभागीय लोगों को समझ में आए कि हाँ हम काम कर रहे हैं। बाकी ऑल इंडिया पर तो आप सबको पता ही है, जो कर रहे हैं वो कर रहे हैं। धन्यवाद फिर आज के इस वीडियो के लिए। अगले वीडियो में कल सुबह आप लोगों को हम फिर मिलेंगे।